तो दोस्तों, इस समय की पहले बड़ी अपडेट हम आपके सामने रखेंगे। जी हाँ दोस्तों, DELED प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ semester result 2022 लेटेस्ट अपडेट को हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे हमारा रिजल्ट कुछ ऐसा दिखेगा। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं ये 19 बैच का हमारा रिजल्ट है, ये 18 बैच का रिजल्ट है। तो गाइस देख सकते हैं कि रिजल्ट हर बार अलग-अलग तरीके से सामने आता है। तो अब 2021 बैच का रिजल्ट कैसा दिखेगा, पूरी अपडेट हम इस वीडियो में देखेंगे। एक बात और दोस्तों, आपके मन में एक सवाल है शिक्षक भर्ती को लेकर। जी हाँ दोस्तों, नई टीचर वैकेंसी इस समय देखिए बच्चे धरने की तैयारी लगातार कर रहे हैं। अगर वैकेंसी इस साल निकल आती है 2022 में तो लाखों बच्चे नई भर्ती से बाहर हो जाएंगे। उसका सबसे बड़ा कारण ये है कि ctet जुलाई का पेपर अब नहीं होगा। ctet का पेपर दोस्तों हमारा दिसंबर महीने में जाएगा और UPTET का भी पेपर नवंबर या दिसंबर में होगा, ठीक है, जिसका दोस्तों रिजल्ट 2023 से पहले नहीं आ पाएगा, भले जनवरी 2023 में है, लेकिन 2023 तक आपको इंतजार करना पड़ेगा। तो सीधी सी बात है, अगर कोई वैकेंसी इस साल आती है तो जो बच्चे फेल छात्र हैं, DELED के बैक पेपर छात्र हैं, या जिन बच्चों का टेट अभी क्लियर नहीं है, वो बच्चे नई भर्ती से बाहर हो जाएंगे। तो दोस्त इस वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं 29 जुलाई 2022 आज सुबह से लेकर रात तक की बड़ी अपडेट को, और कुछ अपडेट हम 30 जुलाई की इस वीडियो में कवर कर रहे हैं। तो कोई भी खबर दोस्तों आपसे इस वीडियो में छूटेगी नहीं, तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना है। बाकी जो भी अपडेट आती है फेल छात्रों के लिए मोबाइल में रिजल्ट कैसे डाउनलोड करना है, हर एक अपडेट हम इस वीडियो में देखते रहते हैं, ठीक है। तो बात हो रही थी दोस्तों 2019 बैच, 2021 बैच की क्या अपडेट है DELED में लेटेस्ट, और pnp के हर एक अपडेट को हम इस वीडियो में देखेंगे। तो देखिए आपके मन में एक सवाल होगा कि DELED का रिजल्ट हम कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो वेबसाइट हमने आपको बता रखी है रिजल्ट के लिए सिर्फ D El Ed result dot com, spelling याद रखिएगा D E L E D D El Ed result R E S U L T dot में C O M, D El Ed result dot com Google पर जाकर सर्च करेंगे, वेबसाइट आएगी, उसको ओपन कर लेना है। उस वेबसाइट के माध्यम से आप लोग बेहद आसान तरीके से अपना रिजल्ट डाउनलोड कर पाएंगे। थोड़ा सा इंतजार करना है, रिजल्ट का लिंक अब किसी भी समय किसी भी पल एक्टिवेट हो सकता है। समय काफ़ी ज़्यादा निकल चुका है, तो सीधी सी बात है अब रिजल्ट किसी भी वक्त जारी किया जा सकता है। एक बात और आपको बता दें, रिजल्ट अक्सर आपको पता होगा कि भैया रिजल्ट का जो लिंक है वो रात को ही एक्टिवेट किया जाता है। तो नज़र आप लोग बनाए रखिए हर एक अपडेट पर। कमेंट बॉक्स में भी लिंक दिया गया, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है। रिजल्ट की अपडेट देखते रहिए। मिलते हैं दोस्तों एक और वीडियो में। और इस वीडियो में जो महत्वपूर्ण जानकारी ये है कि नई शिक्षक भर्ती के लिए धरने की तैयारी की जा रही है। बाकी धरने के हर एक अपडेट हम आप तक पहुंचाएंगे, लेकिन नुकसान उन सभी छात्रों को होगा जिन बच्चों का टेट क्लियर नहीं है या जिन बच्चों का DELED में अभी बैक बचा हुआ है। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए stay connected, have a nice day.